तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग के अपकमिंग डिवाइस के बारे में, जो कि सैमसंग के M series में लॉन्च होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं samsung galaxy M24 smartphone के बारे में, जो कि इस बार सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ आने वाला है। इस फ़ोन में हमें रियर की साइड में ट्रिपल रियर कैमरा भी मिलेंगे और इस फ़ोन में हमें बहुत ही अच्छा प्रोसेसर भी मिलने वाला है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बात मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आप भी कम बजट के अंदर एक काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आपने इस वीडियो को जरूर देखना है, जिससे आपको पता चल पाएगा कि आपको कैसे स्मार्टफोन लेना चाहिए। और जिसके बारे में आज हम बात करेंगे वो आप यकीन मानना एक काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन हो सकता है अगर आप भी फ्यूचर में एक न्यू स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम इस फ़ोन के डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे आपको 6.5 इंच का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल सकता है, जो कि 90 हर्ट्ज हाई रिफ्रेश रेट और साथ ही में इस बार एक पंच होल डिस्प्ले के साथ आ सकता है। इस फ़ोन में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला 5 का सपोर्ट भी दिया जाएगा। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो डिस्प्ले आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है इस फ़ोन में और 90 हर्ट्ज एमोलेड डिस्प्ले भी आपको मिलता है। तो ओवरऑल आपको डिस्प्ले क्वालिटी काफ़ी कमाल का मिलने वाला है। अगर हम बात करें गाइस इस फ़ोन के परफॉर्मेंस डिपार्टमेंट के बारे में तो दोस्तों अभी तक इस फ़ोन का चिपसेट कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन क्योंकि ये फ़ोन एक मिड रेंज स्मार्टफोन होगा तो इस फ़ोन में आपको एक्सिनोस की तरफ से कोई चिपसेट मिल सकता है या फिर स्नैपड्रैगन 695 का चिपसेट मिल सकता है। ये एक मिड रेंज के अंदर काफ़ी पावरफुल चिपसेट है जो कि हमें अच्छा खासा परफॉर्मेंस लाकर देता है। इस फ़ोन के साथ आपको 6GB 128GB, 8GB 128GB storage variant का ऑप्शन भी मिल सकता है। ये फ़ोन One UI के साथ आएगा, साथ ही में ये फ़ोन एंड्रॉइड 13 के साथ आउट ऑफ the box आने वाला है। तो आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा गैलेक्सी M24 में। अगर हम बात करें गाइस इस फ़ोन के कैमरास के बारे में तो इस फ़ोन में आपको इस बार ट्रिपल रियर कैमरा देखने को मिलेंगे, जहां पर आपको 50 MP का मेन सेंसर, साथ ही में 8 MP का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 2 MP का माइक्रो सेंसर भी इस फोन के साथ मिल सकता है रियर की साइड में। और सेल्फी के लिए आपको 16 MP का सेल्फी कैमरा मिल सकता है। तो ओवरऑल आपको रियर और फ्रंट दोनों ही कैमरा अच्छे मिलेंगे। और सैमसंग गाइस जनरली हम देखते हैं तो मिड रेंज के अंदर और बजट में कैमरा अच्छे देता है, तो इस फ़ोन में हमें कैमरास अच्छे मिलने वाले हैं। और सैमसंग के कैमरास में आपको जितने भी कैमरा फीचर मिलती हैं वो सभी कैमरा फीचर इस फ़ोन में भी दिए जाएंगे। बाकी ये फ़ोन गाइस 5000 mAh की बैटरी के साथ आने वाला है, जहां पर हमें 25 वाट की फास्ट चार्जिंग Type-C port के साथ में मिलेगा। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो ये कुछ फीचर हमें सैमसंग के अपकमिंग samsung galaxy M24 smartphone में मिल सकती हैं, जहां पर हम फीचर देखते हैं तो प्राइसिंग के हिसाब से हमें काफ़ी अच्छे फीचर दिए जाएंगे। फिर चाहे बात हो डिस्प्ले, कैमरा, परफॉर्मेंस या बैटरी की, इस फ़ोन में हमें अच्छे फीचर मिलते हैं। वहीं इस फ़ोन के प्राइसिंग और रिलीज डेट की बात करते हैं तो इस फ़ोन का प्राइसिंग 16 से 17 हज़ार के बजट में होने वाला है, और ये फ़ोन आपको मार्च या फिर अप्रैल में जो है देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों कोई भी अपडेट आएगा इस फ़ोन के रिगार्डिंग तो मैं सबसे पहले जो है आपको अपडेट कर दूंगा। तो गाइस आप सब हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि ये फ़ोन आपको कैसा लगा। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो गाइस इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और साथ ही में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियो फ्यूचर में देखने के लिए। बाकी दोस्तों मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।